एपिसोड नंबर 192 की स्टार्टिंग होती है और हमें यूनिवर्सिटी दिखाई जाती है, जहां पर वन बाई मन में कह रही होती है, हम कल काफी देर तक ट्रैफिक में फंसे रहे, जिस कारण हम पुलिस स्टेशन नहीं जा सके और अब लगता है कि वीकेंड पर ही वहां जाना होगा। और वहीं बाजू में जियो जियो वन बाई को इस तरह सोचता देख उससे कहने लगती है, यान वैसे आखिरकार तुम इन दिनों कहाँ पर थी? क्या तुम मिस्टर फुजिनचेन के साथ थी? और अब बस उसके बारे में इतना मत सोचो। तब यान कहती है, मेरा शोल्डर डिसलोकेट हो चुका था, इसलिए कुछ दिन मैंने घर पर आराम किया। और ये कहती है वो जियो जियो को आइसक्रीम खिलाने लगती है और वहीं जियो जियो आइसक्रीम खाते हुए कहती है, स्वादिष्ट, इसका टेस्ट तो बहुत ही बढ़िया है। और क्या तुम्हारा शोल्डर डिसलोकेट हो चुका था? क्या ये मास्टर फुजिनचेन के कारण है? और क्या उन्होंने तुम्हारी अच्छी तरह से देखभाल की ना? और फिर वो ब्लश करती हुई कहती है, और मास्टर फुजिनचेन सच में बहुत ही ज्यादा हैंडसम है और तुम दोनों बिल्कुल एक ओल्ड कपल की तरह हो। और वैसे यान तुम दोनों के मिले हुए कितना समय हो चुका है? फिर यान कहती है, मेरे ख्याल से हम पिछले साल इसी समय के आसपास एक दूसरे से मिले थे। फिर जियो जियो कहती है, इसका मतलब है कि वो दिन जल्दी ही आने वाला है जिस दिन तुम पहली बार मिले थे। तो यान तुमने उस दिन क्या सोचा है, तुम क्या करने वाली हो? अब यान हिचकिचाते हुए कहती है, वो मैं, और उसकी ये जवाब सुनते ही जियो जियो चिल्लाते हुए कहती है, ओ my God, सच में यान तुम कितनी ज्यादा लापरवाह हो और सच में यान तुम इतने इम्पोर्टेंट दिन को कुछ नहीं करने वाली हो। सच में तुम बहुत ज्यादा लापरवाह हो चुकी हो और इस तरह तो तुम अपने प्यार को मार डालोगी। ये सब बातें सुन यान मन में कहने लगती है, ऐसा कहा जाता है कि जब दो लोगों की शादी हो जाती है तो उसके बाद उन दोनों में प्यार कम होने लगता है। फिर जियो जियो कहती है, लाओ यान तुम्हारा फोन दो मुझे, इस एंगेजमेंट के दौरान एक्साइटमेंट को बनाए रखने में मुझे तुम्हारी मदद करने दो। मेरे ख्याल से यान तुम फुजिनचेन के साथ एक कॉस्प्ले कर सकती हो। इसके लिए यान तुमको बस एक एयर होस्टेस की तरह ड्रेस पहननी होगी और फिर तुम जाकर फुजिनचेन पर पानी गिरा देना और फिर बस उसके बाद तुमको उसे क्लीन करना है। और इस तरह यान तुम दोनों की कहानी शुरू होगी। या इसके अलावा तुम एक नर्स या टीचर भी बन सकती हो। कि ये सब बातें सुन यान मुंह बनाती हुई कहती है, सच में ये कितना ज्यादा अजीब है। और वहीं जियो जो कह रही होती है, मुझे समझ नहीं आ रहा है यान कि तुम्हें किस तरह का कॉस्प्ले करना चाहिए। और फिर सीन शिफ्ट तरह में बहुत समय पहले का समय दिखाया जाता है जहाँ पर कुछ लोग चिल्लाते हुए कह रहे होते हैं, इतनी बुरी हालत में वो ज्यादा दूर तक नहीं गया होगा, ढूंढो उसे। और वहीं एक गली की आड़ में हमें फुजिनचेन के मॉम डैड दिखाए जाते हैं और मॉम उन सभी की आवाज सुन मन में कहने लगती है, आए दिन मेरे पड़ोस में ही ये सब क्यों होता रहता है। गाइस अभी मैं इन्हें लड़की कह रहा हूँ क्योंकि फुजिनचेन की मॉम डैड जब बहुत ही ज्यादा यंग थे ये तब की बात है। और रबी ने फुजिनचेन की मॉम कहना इस वक्त बहुत ही ज्यादा अजीब होगा। फिर ये लड़की उनसे कहती है, क्या ये सभी लोग तुम्हें ढूंढ रहे थे? लेकिन ये व्यक्ति इस हालत में नहीं होता कि वो कुछ कह पाए और उसके मुंह से खून भी बह रहा होता है। फिर वो घबराती हुई कहती है, अरे नहीं, इसे तो बहुत ही ज्यादा चोट लगी हुई है, मुझे जल्द से जल्द उसका इलाज करना होगा। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 192 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।